हेलो गाईज आप सभी का सौकत है अपने यूटूब चैनल फ्री स्टेडी में तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं जामिया की फ्री कोचिंग आईएस के लिए जो लोग भी आईएस की त्यारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्डन वीडियो और बहुत इंफॉर्मेशनल वीडियो होने वाली है तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कौन कौन eligible होता है इस exam को देने के लिए और कितनी सीटे होती है इसमें और कब notification आता है क्या syllabus होता है क्या pattern होता है तो वो सब हम इस वीडियो में cover करने वाले है और जिन लोग ने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं करा है तो please subscribe कर लें क्योंकि future में ऐसी बहुत सारी informational वीडियो आने वाली है जो आपको बहुत काम देंगी future में तो आईए हम देख लेते हैं जामिया की notification के बारे में तो जामिया की जो notification है वो generally June में आती है ठीक है जैसे लिखा है residential coaching academy ओके तो सबसे important बात के कौन-कौन लोग applicable है इस exam के लिए सबसे पहले only applicable for minorities, SC, ST and women candidate तो women candidate वो general भी हो सकती है ठीक है general सिर्फ women allow है men allow नहीं है general के minorities SC, ST and women candidate are allowed तो इसमें हम देख लेते हैं क्या क्या है written test would compromise general study on UPSC model ठीक है and essay writing in English Hindi, Urdu to test candidate ability to express themselves in a organized and structured manner the total duration of examination would be 3R, 3R का हमारे exam होता है, essay writing भी होती है इसमें और GS का भी portion होता है there would be a negative marking for objective type question in the test, negative marking है जैसे हमारे UPSC के exam में होता है same to same जैसा हमारे UPSC exam लेता है वैसे ही यह भी लेता है, यह उसी तरीके से judge करता है बच्चों को one third of the marks will be deducted for a wrong answer जैसे हमारे UPSC में करता है वैसे same यहां भी करता है ठीक है अब देख लेते है पैटन तो इसमें एक paper 1 है आपका paper 2 है ठीक है जैसे हमारे UPSC में होता है paper 1 बस थोड़ा से यहांबर चेंज है the paper 1 would contains of objective type question ठीक है there would be a 60 question and the total marks of this question is 60 into 1 ठीक है and paper 2 consists essay writing for which the total allotted marks would be 60 इसमें दो ऐसे होते हैं आपके 30 30 marks के paper 1 में कहा है sad number का आपका general studies और aptitude होगा और इसमें आपका होगा essay में यह दो ऐसे होते हैं 30 30 number के ठीक है जिसमें से section भी होते हैं एक section में से आपको एक करना है जैसे UPSC में होता सेम वैसे हमें दोनों section में से एक एक करना होता है ऐसे तरह टोटल टाइम alerted for both the paper would be 3 hours दोनों paper के लिए paper 1 paper 2 के लिए हमार पास 3 घंटे होते हैं OMR sheet जो होती है वो 1 hour के बाद collect कर लिए जाती है जो हमारी paper 1 की होती है ठीक है फिर हमें ऐसे के लिए time दिया जाता है ठीक है जो 2 घंटे का होता है ठीक है अब आगे देख लेते हैं और इसमें सबसे अच्छी बात मुझे जो लगती है वो कि इसमें interview भी है हमारा और personality test भी होता है ठीक है कि यहां पर पूरा essay judge कर जाता है जैसे UPSC में हम बच्चों को judge करते है ठीक है अब जैसे in case of tie अगर कभी tie होता है तो उसमें क्या देखा जाएगा higher marks in essay देखे जाएंगे there is a tie again the higher marks in interview में देखा जाएगा अगर essay में भी tie हो जाता है किसी के same number आया दे तो फिर देखा जाएगा interview में किसके जाधा number है ठीक है अगर फिर भी tie हो रहा है नमबरों में तो फिर देखा जाता है जिसकी कम उमर होती है उसे seat दे दी जाती है ठीक ह only those candidates who have already completed their graduation need to apply वही लोग apply करें जो already अपनी graduation को कर चुके हैं coaching will include coaching में वो क्या कर प्रोवाइट करेंगे हमें एक तो general study class होगी CSAD, selected optional paper b, test series, answer evaluation, essay writing practice और यहां की जो faculty वो बहुत अच्छी होती है क्योंकि हर साल यहां से कुछ ना कुछ तो result आता है यह अच्छा ही result आता है 30, कभी 30, 30 में तो लगभग करी रहें लोग selection हो ही रहा है यहां से the academy will also conduct mock interview, यह mock interview कराया जाते हैं यहां पर who qualify the main examination, जैसे होता है जो लोग qualify कर देते में तो उनका सीधा mock interview कराया जाता है यहां पर test series, prelims comes, main will be heard during January के डैम माई संदोयार 19 में test series होती है ठीक है test series यह मैं आपको संदोयार 18 वाला बता रहा हूँ अभी संदोयार 19 की notification आएगी आपकी जून में ठीक है test series means will be held September 19 यह इन्हों बता रखका है ठीक है library facility is provided 24 hours की आपको library facility provide करे जाएगी सिर्फ पढ़िये और selection करें लाइए यह scholarship जो आपको 20% admitted student को मिलती है जो 2000 पर मंद मिलती है ठीक है total seat किनी होती है हम यह देख लिए 150 यहाँ पर आपकी seat है और hostel की पूरी विवस्ता होती है आपको वही रहना होता है ठीक है वही रहके तयारी करनी होती है ठीक है और application has to be online online आपका application form बढ़ा जाएगा इसकी fee 500 रुपीज होती है ठीक है यह जो date है 2018 की है अब 2019 की जून में जब exam आएका नोटिफिक्शन जून में तो उसका एक schedule आएगा ठीक है यह जासे आप देख लीजिए पूरा schedule है यहाँ पर इसे detail में इतना हो करने की ज़रूरती है आप पढ़ी ही लिगे इतना तो आप एप्लिकेशन फीज 500 रुपीज यह ध्यान लखिएगा only applicable for minorities SC ST and women candidates of general ओके तो यह था था थोड़ा सा overview जिसके बारे में थोड़ा पताया और अगर आप चाहेंगे तो comment करिएगा नीचे वीडियो में तो मैं syllabus की भी वीडियो बना दूंगा कि क्या syllabus है हमारे जामिया के ठीक है तो thank you मिलते हैं अगली वीडियो में जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो प्लीज सब्सक्राइब करने क्योंकि future में आपको बहुत सारी ऐसी ही informational वीडियो मिलने वाली है और हम अपने चैनल पे बहुत सारी static portion की भी वीडियो अपलोड कर रहे हैं जिससे बच्चों को help मिलें तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं खुद भी सीखिए और औरों को भी सिखाइए ठीक है गुडबाए